सूरे कांथ त्रिपाथी निराला की एक कविता ध्वनी अभी न होगा मेरा अंत अभी अभी ही तो आया है मेरे मन में मृदुल वसंत अभी न होगा मेरा अंत हरे हरे ये पात डालियां कलियां कोमल गात मैं ही अपना स्वपन मृदुल कर फेरूँगा निद्रित कलियों पर जगा एक प्रत्यूश मनोहर पुष्प पुष्प से तंद्रालस लालसा खीच लूँगा मैं अपने नव जीवन का अम्रित सहर्श सीच दूँगा मैं द्वार दिखा दूँगा फिर उनको है मेरे वे जहां अनंद अभी न होगा मेरा अंद प्राहा, यौवन या युवावस्था की तुलना वसंत रितुसे की जाती है और कवी निराला ने भी इस छोटी और सुन्दर कविता में इनकी समानता करते हुए प्रकृती और शारिरिक अवस्था का बड़े ही सुन्दर ढंग से वर्णन किया है ये दोनों ही अवस्थाएं वसंत रितु इवं यौवन या प्रकृती अथवा शरीर के सुन्दर्य के आकर्शन को दर्शाती है अभी आपने इस कविता को सुना, इस कविता के भाव सिसंबन्थित किसी और कविता की रचना कीजिए अपना की रच्छ अभून याव सिसंबन्था झाहत रिता की रही किसी और के यौवन